खबर है राजस्थान के डूंगरपुर जिले की, जहां की दोवड़ा पुलिस ने जीप में सवार महिला के बैग से जेवर और सात हजार रुपए कैश चोरी होने के मामले में एक महिला चोर को गिरफ्तार किया है और पुलिस ने आरोपी महिला से चोरी किए गए जेवर और नकदी भी बरामद कर ली है। फिलहाल पुलिस मामले में आरोपी महिला से पूछताछ कर रही है। दोवड़ा थाना अधिकारी मदन लाल ने कहा कि प्रियंका मीणा पत्नी कमलेश मीणा ने जो निवासी बीरपुर की हैं, वो एक जुलाई को अपने बच्चे के साथ ससुराल से मायके जा रही थी। तिजवड़ से सवारी जीप में बैठी थी कि जीप में बीच वाली सीट पर बैठी कुछ महिलाएं पहले से सवार थी और इस दौरान एक महिला ने उससे बातचीत शुरू की। उसने कहा कि तुम्हारा बच्चा रो रहा है, तुम इसे संभालो, बैग मुझे दे दो। जिसके बाद महिला ने अपनी बैग उक्त महिला को दे दी और दौड़ा आने पर महिला बैग वापस लेकर उतर गई। जिसके बाद किराया देने के लिए जब महिला ने बैग खोला तो उसमें से सारी नकदी गायब थी और सोने और चांदी के आभूषण भी गायब हो गए थे। अज्ञात महिला पैसे और जेवर चोरी कर ले गई थी। मामले में head constable Suresh Kumar, constable Pushpendra Singh, Ravindra Singh, Mahesh और रमन लाल, ललिता और लक्ष्मी की टीम ने छानबीन शुरू की। इस दौरान पुलिस को संदिग्ध महिला सुमित्रा कलाल पत्नी खेमराज कलाल निवासी घोड़ी के बारे में पता चला, जिसके बाद उक्त महिला को पुलिस ने गिरफ्तार कर कड़ाई से पूछताछ की तो महिला ने कैश और सोने चांदी के जेवर चोरी करने की वारदात को कबूल कर ली। आरोपी महिला से कैश और जेवर भी बरामद कर लिए गए हैं। फिलहाल मामले की जांच जारी है।